Hello everyone, welcome back to the channel. XUV400 Tata Nexon की डायरेक्ट कंपटीशन गाड़ी है ये। इसमें रिसेंटली बहुत सारे चेंजेस, बहुत सारे एड ऑन्स और अपडेट्स हुए हैं। इस गाड़ी में आपको दो वेरिएंट्स मिलेंगे, EC और EL Pro। EL Pro में आपको दो ऑप्शंस मिलते हैं, एक तो 34 किलोवाट आवर, एक 39.5 किलोवाट आवर। बैटरी में डिफरेंसेस है, फीचर्स सारे सेम मिलेंगे आपको। 34 किलोवाट आवर की एक्स शोरूम कॉस्ट है 16,74,000 और ये वेरिएंट 39.5 किलोवाट आवर वाले वेरिएंट की प्राइस है 17,49,000 एक्स शोरूम। इस गाड़ी की सारे डिटेल्स इसी वीडियो में मिलने वाले हैं, तो मेक श्योर वीडियो को एंड तक जरूर देखिए और चैनल को तुरंत ही सब्सक्राइब कर दीजिए। शुरुआत करते हैं गाड़ी की चाबी से। दोनों ही रिमोट कीज है, फ्लिप फंक्शन के साथ चाबियां मिलती है। इस तरफ नया महिंद्रा का लोगो है। यहाँ पर तीन रिमोट फंक्शंस है, लॉक, अनलॉक, टेलगेट रिलीज करने के तीन फंक्शंस है। लॉक करने के साथ टर्न इंडिकेटर्स ब्लिंक होते हैं, अनलॉक करने के साथ भी वही कहानी है। जो साइड मिरर्स है वो फोल्ड अनफोल्ड वगैरह नहीं होंगे लॉक अनलॉक के साथ। फ्रंट की बात करें तो गाड़ी काफी बढ़िया लगती है। जो एसयूवी वाला लुक है ना, आपको फ्रंट से ही आ जाएगा। यहाँ पर बोनेट हुड का स्टांस वगैरह काफी अच्छा है। अच्छा, इस गाड़ी में ना सभी जगहों पर ब्रॉन्ज एलिमेंट का बहुत यूज किया है। यहाँ पर ब्रॉन्ज इंसर्ट है, यहाँ पर है, यहाँ पर फ्रंट ग्रिल के ऊपर एक स्टैंडर्ड पैटर्न अब महिंद्रा ने बनाया है एक्स का। ये देख लो, यहाँ पर ये जो एरो है इसके साथ यहाँ पर एक्स का पैटर्न बनाया गया है, क्योंकि ये गाड़ी XUV400 है तो सारी जगहों पर एक्स का पैटर्न आपको देखने को मिलेगा, नीचे की तरफ भी, ऊपर की तरफ भी, और महिंद्रा का लोगो यहाँ पर देखने को मिलेगा। यहाँ पर फॉग लैम्प की हाउसिंग है, फॉग लैम्प वगैरह सारी चीजें मिल जाती है। चार्जिंग केबल डॉक करने के लिए यहाँ पर स्लॉट दिया गया है। इसको ओपन कहाँ से करते हैं वो मैं एक बार दिखा देता हूँ, ओपन करके भी आपको दिखा देता हूँ। ड्राइवर साइड डोर के ऊपर रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, गाड़ी लॉक हो जाती है तो इसकी मदद से अनलॉक कर सकते हो। ये लीवर यहाँ पर है, इसको पुल कर दोगे ना तो जो चार्जिंग का लिड है वो ओपन हो जाएगा। नॉर्मल गाड़ियों में फ्यूल लिड पीछे की तरफ होती है, इसमें आगे की तरफ दी है। फ्यूल लिड नहीं, चार्जिंग लिड यहाँ पर है। तो ये देख लो, सारी चीज़ें अच्छे से कवर्ड वगैरह की गई है। इसे हम बंद कर लेते हैं। साइड से भी देखने में ये गाड़ी ऑलमोस्ट XUV300 जैसी ही दिखती है। ऑल फोर डिस्क ब्रेक्स इस गाड़ी में आपको मिल जाते हैं। 200 mm का ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। यहाँ पर साइड में भी ब्रॉन्ज इंसर्ट मिल जाता है। और टायर प्रोफाइल की बात करें तो इस गाड़ी में two zero five by sixty five R sixteen, सोलह इंच के डायमंड कट एलॉय व्हील्स मिलते हैं। एलॉय व्हील्स का डिजाइन बहुत ही ज़्यादा शानदार है। बीच में महिंद्रा का लोगो, ये भी ब्रॉन्ज फिनिश में है। ऑल फोर डिस्क ब्रेक वगैरह मिलते हैं। और सेफ्टी के मामले में आपको इस गाड़ी में चिंता करने की कोई ज़रूरत नहीं है। ABS, EBD, brake assist, six airbags, traction control, सारी चीज़ें आपको इस गाड़ी में मिल जाती है। ऑल फोर डिस्क ब्रेक वगैरह भी दिए गए हैं। ईवी की बैजिंग है, XUV400 की बैजिंग है, महिंद्रा का लोगो है। ऊपर की तरफ wiper washer, defogger, high mount stop lamp, यहाँ पर ऊपर की तरफ शार्क फिन एंटीना, सारी ही चीजें मिल जाती है। यहाँ पर है रिवर्स कैमरा की प्लेसमेंट और रिवर्स पार्किंग सेंसर्स जो है वो यहाँ पर दो मिल जाते हैं, एक और दो।
बूट स्पेस ओपन करके दिखाता हूँ। XUV 300 में बूट स्पेस ना के बराबर है, 275 लीटर की है। इसमें बूट स्पेस आपको बहुत बढ़िया मिलेगी, 378 लीटर्स की बढ़िया सी बूट स्पेस मिलेगी। चार्जिंग कॉर्ड वगैरह, केबल वगैरह सब इसके अंदर दिया है। ओपन करके दिखा देता हूँ एक बार। काफ़ी अच्छी पैकिंग है यहाँ पर, ये देख लो, चार्जिंग केबल वगैरह सारी चीज़ें इसके अंदर आपको मिलेगी। बूट लैंप वगैरह भी मिल जाता है आपको। पार्सल शेल्फ हालांकि नहीं है, मुझे नहीं पता महिंद्रा पार्सल शेल्फ क्यों नहीं देती है, लेकिन नहीं यहाँ पर भी दिया है। 60-40 स्प्लिट सीट्स है, ऑल थ्री एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह सारी चीज़ें हैं। यहाँ पर भी अच्छी खासी इंसुलेशन है, हैंडल है क्लोज करने के लिए। इसके नीचे स्पेयर व्हील है, स्पेयर व्हील दिखा देता हूँ, ये देख लो, स्टील रिम है लेकिन स्पेयर व्हील आपको मिल जाता है, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है। बंद कर लेते हैं एक बार और रियर सीट के ऊपर बैठ कर दिखाता हूँ। जो फ्रंट सीट है अपने हिसाब से मैंने एडजस्ट की है। डुअल टोन फिनिश में डोर पैड्स है, ब्लैक है, बेज है। स्पीकर की प्लेसमेंट इस तरफ है, बॉटल होल्डर, स्टोरेज स्पेस, यहाँ पर पियानो ब्लैक इंसर्ट है, यहाँ पर soft touch leatherette finish material है, बहुत ही प्यारा फिनिश यहाँ पर दिया गया है। फ्रंट सीट अपने हिसाब से मैंने हाइट वगैरह सारी चीज़ें एडजस्ट की है। यहाँ पर स्टोरेज के लिए ये बैंड्स दिए दोनों ही सीट्स के पीछे। नी रूम देख लो, साढ़े चार से पाँच इंच का नी रूम है, बहुत ही प्यारा नी रूम है। लेग रूम बहुत शानदार, अंडर थाई सपोर्ट काफ़ी अच्छा, थोड़ा और होता तो भी चल जाता, लेकिन ये भी काफ़ी इनफ है। परफोरेटेड सीट्स है ना, तो आपको ऐसा लगेगा यार वेंटिलेटेड सीट्स तो नहीं है, लेकिन वेंटिलेटेड नहीं है, ये डिज़ाइन के लिए दिया है। डिज़ाइन भी काफ़ी अच्छा है और बहुत सॉफ्ट है, लेदरेट फिनिश है, बहुत अच्छी क्वालिटी है मटेरियल्स की। सेंट्रल टनल ना के बराबर नहीं ही है, एक्चुअली सेंट्रल टनल है ही नहीं इसमें, तो आप बीच में जो पैसेंजर बैठेगा आराम से फैल के बैठ सकता है। एसी वेंट्स, ब्रॉन्ज इंसर्ट, नीचे की तरफ कुछ चीज़ें दिख रही है मुझे, type C charging port, mobile रखने के लिए स्लॉट, वो और नीचे भी कुछ तो है, ये देख लो, 12 वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट, ये तो छुपाया है इन लोगों ने, क्या है भाई, तिजोरी है क्या ये? <laughs> हेडरूम की बात करें तो सफिशिएंट हेडरूम, ढाई इंच का हेडरूम है। मेरी हाइट फाइव टेन है, मेरे लिए कोई इशू नहीं है। छः फीट से ज़्यादा हाइट वाले लोग होंगे उनको भी कोई इशू होगी नहीं। लेग रूम हो, नी रूम हो, हेडरूम हो, कोई भी इशू नहीं होगी। एडजस्टेबल हेडरेस्ट है, हाँ हाँ मस्त एकदम, रिक्लाइन एंगल अच्छा है काफ़ी, सीट की विड्थ भी काफ़ी अच्छी है। तीन मीडियम साइज के एडल्ट्स बड़े आसानी से बैठकर लंबे जर्नीज के ऊपर भी ट्रैवल कर सकते हैं। बीच में आर्मरेस्ट वगैरह कप होल्डर्स के साथ है। सेंटर पैसेंजर के लिए 3 पॉइंट सीट बेल्ट और सेंटर हेडरेस्ट, ये सारी चीज़ें मिल जाती है। तो ओवरऑल ना इस गाड़ी में जब आप बैठते हो आपको वो लग्जरी वाली फीलिंग आएगी, आपको ऐसा नहीं लगेगा कि XUV 300 का बड़ा भाई चला रहा हूँ, नया ना, आपको सेल्टॉस वगैरह वाली फीलिंग इस गाड़ी में आएगी। और ये गाड़ी सब 4 मीटर नहीं है, ये गाड़ी उससे लंबी है क्योंकि इसका बूट स्पेस बड़ा किया है, तो 4 मीटर से ज़्यादा लेंथ है इस गाड़ी की, जिसकी वजह से इसकी कॉस्ट भी थोड़ी सी ज़्यादा हो गई है।
लेकिन कॉस्ट ज़्यादा होने के बावजूद भी जस्टिफाइड है बिल्कुल। नेक्सॉन के रेंज में ही आती है और ये गाड़ी ज़्यादा प्रीमियम एहसास दिला रही है मुझे ऑनेस्टली। अब ये तो हो गई एक्सटीरियर की रेयर की बातें। अब चलते हैं फ्रंट में, फीचर्स क्या क्या मिलते हैं आपको वो बताता हूँ। फ्रंट की बात करें तो फ्लैट बॉटम स्टीयरिंग व्हील है, पियानो इंसर्ट्स मिल जाता है। यहाँ पर लेफ्ट साइड के सारे कंट्रोल्स इंफोटेनमेंट के लिए, राइट साइड में यहाँ पर ये जो कंट्रोल्स है इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के लिए, ये जो कंट्रोल्स है क्रूज कमांड के लिए है। लेफ्ट साइड का सारा स्टॉक वाइपर्स के लिए, राइट साइड का सारा स्टॉक हेडलैम्प के लिए। न्यू महिंद्रा का लोगो ब्लू इंसर्ट के साथ मिलेगा। छह एयरबैग्स मिलेंगे इस गाड़ी में। ड्राइवर साइड एयरबैग इस तरफ है, यहाँ पर को ड्राइवर साइड एयरबैग है, यहाँ पर बी पिलर के ऊपर एयरबैग है और यहाँ पर सीट के अंदर भी आपको एक एयरबैग मिलेगी। टिल्ट एडजस्टमेंट के साथ स्टीयरिंग मिलता है। इस तरफ भी कुछ बटन है ट्रैक्शन कंट्रोल ऑन ऑफ करने के लिए है और हेडलैम्प लेवलर स्विच इस तरफ है। यहाँ पर भी सब जगह ना ब्रॉन्ज इंसर्ट्स मिल जाते हैं, चाहे वो लोगो हो, यहाँ पर हो, यहाँ पर एसी वेंट्स के अराउंड हो, यहाँ पर हो, सारी जगहों पर आपको ब्रॉन्ज इंसर्ट्स मिलेंगे। ये देख लो, यहाँ पर भी ब्रॉन्ज इंसर्ट्स मिलेंगे। तो ये गाड़ी के लिए ना काफी बढ़िया लगता है यार, ये ब्रॉन्ज इंसर्ट्स ना ब्लैक एंड बेज कॉम्बिनेशन के साथ काफी अच्छा फील दे रही है, काफी प्रीमियम वाला फील दे रही है इस गाड़ी को। अब एक बार इग्निशन ऑन कर लेते हैं गाड़ी का, तो ये देख लो भाई एनिमेशन वगैरह भी बढ़िया है काफी। 64% गाड़ी की चार्जिंग बाकी है अभी। सीट बेल्ट पहनने के लिए बोल रहा है मुझे, मैंने चालू थोड़ी की है गाड़ी यार। हाँ, तो यहाँ पर एनिमेशन वगैरह काफी अच्छी है, यहाँ पर ब्राइटनेस काफी अच्छी है। इसे कंट्रोल करने के लिए मैंने बता दिया ना, यहाँ पर बटन है। अब इसकी मदद से आप सारी चीज़ें एक्सेस कर सकते हो। जहाँ पर बैटरी इंफॉर्मेशन है, यहाँ पर बाकी सारी चीज़ें हैं, ड्राइवर इंफॉर्मेशन है, व्हीकल इंफॉर्मेशन है, नेविगेशन भी यहीं पर मिलेगा, सेटिंग्स मिलेगी, फिर यहाँ पर अलर्ट हिस्ट्री, बैटरी इंफॉर्मेशन, सारी चीज़ें आपको यहाँ पर मिल जाएगी। इसके अलावा यहाँ पर नेविगेशन वगैरह भी आ जाता है, तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ है। इस तरफ स्पीड इंडिकेट होती है, इस तरफ पावर इंडिकेट होती है, क्योंकि ये इलेक्ट्रिक गाड़ी है तो आरपीएम नहीं, यहाँ पर पावर परसेंटेज इंडिकेट होगा। बाकी वार्निंग लाइट्स वगैरह सारी चीज़ें हैं। काफ़ी बढ़िया लगा मुझे इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर ओवरऑल। बीच में आपको टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट 10 इंच का मिल जाता है। भाई बहुत ही बढ़िया टच स्क्रीन है, क्वालिटी तो देख लो, यहाँ पर इतने प्यार से टच करोगे ना फिर भी जो रिस्पॉन्स है एकदम मक्खन। साउंड क्वालिटी इस गाड़ी की काफी अच्छी है, स्पीकर्स वगैरह की साउंड क्वालिटी काफी अच्छी है। यहाँ पर आपको स्पीकर मिल जाता है, यहाँ पर ट्विटर मिल जाता है। अच्छा, डोर पैड भी देख ही लो साथ में, ब्लैक है, बेज है, यहाँ पर soft touch material, leatherette finish है, बहुत ही अच्छी क्वालिटी का मटेरियल है। Piano black inserts, all four power window, यहाँ पर मिरर एडजस्टमेंट, फोल्ड अनफोल्ड के सारे कंट्रोल्स, नीचे बॉटल होल्डर, दो बॉटल रख सकते हो, स्टोरेज स्पेस है, हाइट एडजस्टेबल सीट है, अंडर थाई सपोर्ट भी बहुत ज़्यादा बढ़िया है, परफोरेटेड सीट्स है यहाँ पर, बहुत ही अच्छी क्वालिटी की सीट्स यहाँ पर दी गई है महिंद्रा की तरफ से। वापस आते हैं, इंफोटेनमेंट बता रहा था मैं आपको यार, बहुत ही प्यारा इंफोटेनमेंट है, touch quality, touch response, sound quality बहुत ही अच्छी है। यहाँ पर ईवी स्टैटिस्टिक्स वगैरह भी आपको देखने को मिलेंगे।
ये टोटल टाइम ट्रैवल्ड, कितना फ्यूल, कितने ट्रीज सेव्ड, ये कुछ भलता ही है, ये तो समझा नहीं मेरे को क्या है। ये एनर्जी कंजम्पशन, पावर कंजम्पशन, सारी चीज़ें यहाँ पर है। चार्जिंग का क्या हिस्ट्री है, हिसाब किताब है, वो सब यहाँ पर दिखता है। फिर यहाँ से होम जा सकते हो, सेटिंग जा सकते हो। मुझे ना ये टच स्क्रीन यूज़ करने में मज़ा आ रहा है, कुछ देखना वेखना तो है नहीं, बट यूज़ करने में मुझे बहुत मज़ा आ रहा है। इतना मक्खन चल रहा है ये। रिवर्स में डाल देते एक बार गाड़ी को यार, बहुत ही बढ़िया यार कैमरा की क्वालिटी तो, लेकिन डायनामिक गाइडलाइंस वगैरह यहाँ पे मुझे दिखाई नहीं दे रहे। एक वो चीज़ है, मैं स्टीयरिंग टर्न कर रहा हूँ, कोई गाइडलाइंस वाइडलाइंस है नहीं यहाँ पर। पार्किंग सेंसर्स का डिस्प्ले इस तरफ है, यहाँ पर भी पार्किंग सेंसर्स का डिस्प्ले हो जाता है, तो ये काफ़ी अच्छी बात है। अब न्यूट्रल पे डाल देते हैं गाड़ी को, ये रेडी टू ड्राइव वगैरह ऐसा सब दिखता है। अभी टायर आपका अलाइंड नहीं होगा ना तो ये भी बताएगा कि टायर आपका अलाइंड है नहीं करके। अभी ये राइट में जा रहा है, ये देख लो कितनी बढ़िया एनिमेशन है। देखो यहाँ पे जैसे मैं स्टीयरिंग घुमा रहा हूँ वैसे ये टायर जहाँ भी घूम रहा है ना वो बता रहा है मेरे को कैसे जा रहा है भाई तेरा टायर। अभी देखो सेंटर में कर दिया मैंने तो एकदम सेंटर आ गया, ये सही चीज़ है। अब नीचे की तरफ भी कुछ कंट्रोल्स मिल जाते हैं, यहाँ पर डीफॉगर वगैरह ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पर हजार्ड लैम्प स्विच है, ड्राइव मोड्स यहाँ पर गाड़ी में मिल जाते हैं। तो ये देख लो फास्ट मोड एक्टिवेट हो गया है, फियरलेस मोड एक्टिवेट हो गया है, फन मोड एक्टिवेट हो गया है। ये तीन मोड्स यहाँ पर है, फन मोड है, फियरलेस मोड है और फास्ट मोड है। अ, नीचे की तरफ ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल एसी के सारे बटन्स वगैरह कंट्रोल्स वगैरह दिए हैं। कंप्लीट पियानो ब्लैक पैनल है ये। और यहाँ पर नीचे की तरफ यूएसबी इनपुट दो दिए हैं, एक फास्ट चार्जर है, यहाँ पर मोबाइल रखने के लिए जगह है, मोबाइल का वायरलेस चार्जिंग का भी ऑप्शन यहाँ पर है। गियर लीवर बहुत ही अच्छा है, यहाँ पर ये बटन प्रेस करके आप अलग-अलग गियर्स में स्लॉट कर सकते हो गाड़ी को, ड्राइव ये वो सब सारी चीज़ें यहाँ पर स्लॉट कर सकते हो। और ये जो है ना ये डिस्प्ले होता है, तो जैसे मैंने ये यहाँ पे कर दिया तो ये देख लो एल भी आ गया। <laughs> ये अच्छी बात है, ये बहुत ही अच्छा लगा मुझे, यूज़ करने के लिए भी इजी है। यहाँ पर भी, अ, जो ब्रॉन्ज इंसर्ट है वो मिल जाती है। Bottle holder, hand brake lever, arm rest, arm rest के अंदर स्टोरेज स्पेस है, की रखने के लिए जगह मार्क की गई है। यहाँ पर भी आपको पियानो ब्लैक इंसर्ट और कुछ, अ, टेक्सचर मिल जाता है अलग सा। ग्लो बॉक्स के अंदर भी स्पेस डिसेंट इनफ है, यहाँ पर भी स्लॉट्स बनाए गए कुछ चीज़ें रखने के लिए। ऊपर की तरफ auto dimming I R V M, sunglass holder है, यहाँ पर सारे कंट्रोल्स है। लाइट जो है उसके हैलोजन कैबिन लाइट्स आपको मिल जाते हैं, इसमें माइक्रोफोन की प्लेसमेंट है। को ड्राइवर साइड सनवाइजर के ऊपर वैनिटी मिरर लाइट के साथ, और ड्राइवर साइड सनवाइजर के ऊपर कुछ भी नहीं है, टिकट होल्डर वगैरह भी नहीं है। ऊपर की तरफ सनरूफ मिलेगा आपको, सनरूफ ओपन करके दिखाता हूँ आपको मैं।
अच्छा ऐसे खुलता है क्या? हाँ, सिंगल टच के साथ सनरूफ खुल जाएगा। ओपनिंग वगैरह काफ़ी अच्छी है। थोड़ा सा और पीछे डाल देते हैं, कंप्लीटली ओपन हो चुका है। ये देख लो, पैनल के अंदर जाता है ये सनरूफ, ये काफ़ी अच्छी बात है। बंद करने के लिए भी सिंगल टच, बंद हो गया सनरूफ। ये बाहर आके खड़ा रहेगा, इसको आपको मैन्युअली बंद करना होगा। पीछे की तरफ भी हैलोजन कैबिन लैंप वगैरह सारी चीजें आपको मिल जाती है। अब जैसे कि मैंने आपको बताया कि दो वेरिएंट्स आते हैं आपको इसमें, एक 34.5 किलोवाट आवर बैटरी वाला और एक 39.5 किलोवाट आवर बैटरी वाला। जो 34.5 किलोवाट आवर बैटरी वाला है ना, उसमें आपको 375 किलोमीटर्स की रेंज मिलेगी और जो 39.4 किलोवाट आवर बैटरी वाला वेरिएंट है उसमें आपको 456 किलोमीटर्स की रेंज मिलेगी। गाड़ी में 8 साल की बैटरी वारंटी मिलेगी और 3 साल की वारंटी बाकी सारे कंपोनेंट्स के लिए मिलेगी अनलिमिटेड किलोमीटर्स के ऊपर। तो ये एक काफी अच्छी चीज है, बैटरी वगैरह की टेंशन आपको 8 साल तक लेनी नहीं पड़ेगी और बाकी सारे कंपोनेंट्स के लिए भी आपके पास भाई 3 साल अनलिमिटेड किलोमीटर की वारंटी वगैरह है। चार्जिंग टाइम की अगर बात करें तो 7.2 किलोवाट आवर के फास्ट चार्जर के ऊपर गाड़ी सिक्स एंड हाफ आवर्स यानी कि साढ़े छह घंटे में जीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज हो जाएगी। और अगर आप स्लो चार्जर यूज करते हो 3.3 किलोवाट आवर वाला, तो गाड़ी को लगभग 12 से 13 घंटे लगेंगे जीरो टू हंड्रेड परसेंट चार्ज होने के लिए। अब बारी आती है वर्डिक्ट की, क्या आपको ये गाड़ी खरीदनी चाहिए, रिजेक्ट करनी चाहिए या फिर कंसिडर करनी चाहिए। तो देखो यार, इस गाड़ी में ना बहुत सारे इंप्रूवमेंट्स तो हुए हैं। पहले वाले के इंटीरियर्स देख लो और अभी वाले के इंटीरियर्स देख लो, आपको जमीन आसमान का फर्क महसूस होगा। क्वालिटी ऑफ मटेरियल्स, टच वगैरह, फील वगैरह जो है ना बहुत ही प्यारा कर दिया है। XUV 400 है, इसमें बूट स्पेस का भी कोई लफड़ा नहीं है, आपने देख लिया कितना बड़ा बूट स्पेस आपको मिलता है। तो यार इस प्राइस पॉइंट पे आपको कंपटीशन में एक और गाड़ी मिलेगी, नेक्सॉन ईवी। तो दोनों ही कार्स ऑलमोस्ट कंपेरेबल है, काफी अच्छी है। अगर आप इन दोनों गाड़ियों में कंफ्यूज हो ना, तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि यार सेम डे के ऊपर आप दोनों ही गाड़ियों की टेस्ट ड्राइव लो। XUV 400 चलाओ, फिर तुरंत बाद टाटा नेक्सॉन ईवी चलाओ। सेम डे पे चलाओगे ना तो आपके लिए बेहतर हो जाएगा जजमेंट लेना कि कौन सी गाड़ी आपके लिए एक परफेक्ट चॉइस बन सकती है। तो यार ईवी मार्केट में ना ये गाड़ी भी एक बहुत ही बेहतरीन प्रोडक्ट बन चुकी है। अब अपडेट्स वगैरह आने के बाद तो और भी बढ़िया और वैल्यू फॉर मनी बन चुकी है ये गाड़ी। तो इस गाड़ी को जरूर कंसिडर कीजिए और अगर आप महिंद्रा ही लेना चाहते हो तो सीधा जाओ और खरीद लो इस गाड़ी को। तो दोस्तों यही था मेरा आज का रिव्यू वीडियो XUV 400 का। आई होप आपको इस गाड़ी की सारी इन्फॉर्मेशन इसी वीडियो में मिल गई होगी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक जरूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए। मिलते हैं किसी ऐसी अगली रिव्यू वीडियो में, तब तक के लिए drive safe, take care, bye.